Hi everyone, welcome to First Investment and my name is Shivansh Bhasin. आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं कल कौन से स्टॉक्स पे ट्रेड कर सकती हूँ, निफ्टी बैंक निफ्टी का सेटअप कैसा रह सकता है। सो, कल हम लोगों ने अपनी जून की स्टार्टिंग करी थी एंड जून की स्टार्टिंग पे हम लोगों ने देखा था कि बढ़िया स्टॉक्स की सिलेक्शन हम लोगों ने करी। वोल्टास ने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करा, बहुत बढ़िया रिजल्ट प्रॉफिट्स हम लोगों को देखने को मिले हैं। इसके अलावा हम लोगों ने देखा ONGC अच्छा परफॉर्म करा, जेके टायर्स अच्छा करा, सारे स्टॉक्स बहुत बेटर परफॉर्म करे हैं और मार्केट हमारे अकॉर्डिंगली ही वर्क करी है बिकॉज आप लोगों को बताया गया था जैसा स्ट्रक्चर पहले था वैसा ही चल रहा था। आप लोगों को अपने फर्स्ट इन्वेस्टमेंट के Telegram चैनल पे हम लोगों ने आपको बता दिया था। सो, कल जो मार्केट थी और आज की जो मार्केट है बिल्कुल सिमिलर थी। आप लोगों को मैं दिखाऊंगा निफ्टी बैंक निफ्टी के सेटअप्स पे और आज बात करेंगे कौन से बढ़िया स्टॉक्स और हैं जो आप लोग ट्रेड करके चल सकते हो और एक दो स्विंग ट्रेड की भी बात करेंगे। So without wasting any time चलते हैं अपने trading सेटअप पे गाइस। पर अगर आप लोगों ने अभी हमें Instagram पे फॉलो नहीं करा सो Instagram पे अभी जाके फॉलो करिए गाइस, क्योंकि वहां पर मैं दो एक्स्ट्रा स्टॉक्स और सजेस्ट करता हूं इंट्राडे के लिए। अगर आप लोग जानना चाहते हैं तो हमें Instagram पे आप फॉलो कर सकते हैं। प्लस जो भी मार्केट से रिलेटेड कोई फैक्टर्स होते हैं जो मैं बताने होते हैं वो मैं Telegram चैनल पे आप लोगों को बता देता हूँ, तो वहां पर भी हमें जर्नली आप फॉलो कर सकते हैं। एक इंपॉर्टेंट चीज़ और गाइस, अगर कल इस वीडियो के अंदर 1500 लाइक्स आ जाते हैं, 1500 लाइक्स अगर इस वीडियो पे आते हैं मार्केट ओपन होने से पहले, सो मैं आप लोगों के साथ लाइव आने वाला हूं बिकॉज दो बार स्ट्रक्चर बैंक निफ्टी निफ्टी वैसा परफॉर्म कर चुका है। हो सकता है कि कल एक बड़ी मूवमेंट अपसाइड या डाउन साइड देखने को मिले, सो वहां पर हम लोगों को तैयार रहना चाहिए उस मूवमेंट को कैप्चर करने के लिए। सो प्लीज बी रेडी, इस वीडियो पे अच्छे रिजल्ट्स आते हैं, अच्छे लाइक्स आते हैं, सो डेफिनेटली मैं आप लोगों के साथ मिलूंगा कल। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं हम लोग अपने trading सेटअप पे आ चुके हैं। सबसे पहला स्टॉक जो मैं आप लोगों के सामने प्रेजेंट कर रहा हूँ वो है HDFC। HDFC housing development financial corporation आप लोगों के सामने स्टॉक प्रेजेंट करा जा रहा है। एंड इस स्टॉक पे आज हम लोगों ने एक ट्रेड लिया था ऑप्शंस के थ्रू एंड कैश पे तो definitely yes we are holding, but option पे हमारा इस पे एक स्टॉप लॉस हिट हो गया था बिकॉज हमारा स्टॉप लॉस बहुत पास पे था। बट येस कल मैं इस पे दोबारा एक बाय इनिशिएटिव करने के बारे में सोचूंगा। कैश पे तो हम लोग होल्डिंग लेकर इस पर अभी भी बैठे हुए हैं। इस स्टॉक की बात करते हैं तो अगर आप देखेंगे एक पर्पल कलर की ट्रेंड लाइन है, एक ब्लैक कलर की ट्रेंड लाइन है। यहाँ पर आप देख रहे हैं मैंने सारे हाइस को कनेक्ट करके हुए एक ट्रेंड लाइन बनाई है एंड सारे लोस को कनेक्ट करते हुए एक ट्रेंड लाइन बनाई है। अब आप देखेंगे ट्रेंड लाइन का इसने क्या करा, थोड़ा सा जूम आउट कर देता हूं मैं। आप देखेंगे ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट दिया, नीचे आया, रिटेस्ट करा एंड दोबारा ऊपर गया। ठीक है, सो यहाँ पर हम लोगों को एक कंफर्मेशन मिल गया कि ऊपर इस ट्रेंड लाइन के ऊपर, इस रेंज के ऊपर सस्टेन करने के बारे में सोच रहा है। दूसरी चीज़, क्या हमें इसी लेवल पे बाय कर लेना चाहिए? नहीं करना चाहिए। आप देखेंगे मल्टीपल रेजिस्टेंस आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल रहे होंगे, first time, second time and यहाँ पर थर्ड टाइम। सो यहाँ पर जब इसके ऊपर एक ब्रेकआउट आएगा तभी हमारे लिए एक बाय सेटअप जनरेट होगा। करंट प्राइस है इसका 584 का। हमें बाय कब करना है? जब ये जो येलो कलर का जोन है, एक सप्लाई जोन है, जब इसका एक ब्रेकआउट होगा। ब्रेकआउट लेवल है ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड रुपीज़ का एंड ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड रुपीज़ पे सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट है, यहाँ पर एक सेलिंग प्रेशर सबसे ज़्यादा है। सो आपको क्या करना है, अगर ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड का ब्रेकआउट होता है, twenty six hundred and two three के आसपास होता है, you can go for a buy. और मेरे जो अल्टीमेट टारगेट्स हैं वो twenty six forty, twenty six eighty के हैं, जो कि मुझे लगता है कि कल या दो दिन के अंदर आप लोगों को प्रोवाइड करवा सकता है। सो अगर ये ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड के ऊपर पंद्रह मिनट की कैंडल क्लोजिंग करती है तो आप लोग ऑप्शन भी ट्रेड करके चल सकते हैं ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड का जून का कॉल। सो मुझे लगता है ये आप लोगों को अच्छे रिजल्ट्स दे सकता है। So let's move to our next stock and I hope आप लोगों को ये स्टॉक समझ में आया होगा। नेक्स्ट स्टॉक है हमारा टाटा केमिकल। टाटा केमिकल पे भी आप लोगों को मैं बाय करने की सलाह दे रहा हूं। अगर आप यहां पर ध्यान से समझेंगे, सबसे पहले आप लोगों को ये पर्पल लाइन को समझना है और ये ग्रीन कलर की लाइन को समझना है। आप देखेंगे एक फॉल आया, फॉल आने के बाद ये एक रेंज के अंदर काम कर रहा है, एक ट्रायंगल पैटर्न के अंदर काम कर रहा, इवेंचुअली इसका एक ब्रेकआउट दिया, ब्रेकआउट देने के बाद कंटिन्यूसली ऊपर जा रहा है। अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे एक मैंने ग्रीन कलर का जोन भी आप लोगों के सामने ये क्रिएट करा हुआ है। यहाँ पर हमें क्या पता चल रहा है, first time support, second time support, जब ब्रेकडाउन करा सपोर्ट का, that support become resistance here, ठीक है। अब रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट करके दोबारा ऊपर जाना स्टार्ट कर गया। सो यहाँ पर हमारे लिए एक बाय सेटअप बनता है। अब मैंने एक ट्रेंड लाइन ऊपर टॉप से एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी है जो कि सारे हाइस को कनेक्ट करते हुए है। अभी एग्जैक्ट उसी लेवल पे इसने क्लोज करा है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, अगर मैं दोनों लाइंस को रिमूव कर देता हूं आप लोगों के लिए, ठीक है, तो आप लोग देखेंगे पहले एक फॉल आया, फिर एक अपसाइड आई, फिर एक फॉल आया। फॉल आने पे जो इसने प्रीवियस लो था, प्रीवियस लो को ब्रेक नहीं करा, मतलब हायर लो बना है। अब ऊपर गया तो अपने इसने प्रीवियस हाई को ब्रेक करा, यानी कि हायर हाई बनाया। सो यहाँ पर जो ट्रेंड है, जो लोअर लो लोअर हाई बन रहा था, वो कंटिन्यूशन पैटर्न जो था वो चेंज हो रहा है। अब higher highs and higher lows की तरफ ये टाटा केमिकल काम करना स्टार्ट कर रहा है। करंट प्राइस की बात करें तो 727 है, 730 के ऊपर आप लोग एक बाय करके चल सकते हैं। दस पंद्रह रुपए आप लोगों को ये स्टॉक बहुत इजीली प्रोवाइड करवा सकता है। इस स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर जरूर ऐड करिएगा। Let's move to our next stock. Next stock है हमारा भारती एयरटेल। भारती एयरटेल में आप लोगों को चार्ट्स देखकर थोड़ा कंफ्यूजन लग रहा होगा, बट ये वाला स्टॉक मैंने आप लोगों को पहले भी प्रोवाइड करवा रखा है। डोंट वरी, मैं बहुत ईजी लैंग्वेज में समझाऊंगा कि आप लोगों को पता चल जाए कि ये हम लोगों ने स्ट्रैटेजी क्यों बनाई क्या, ठीक है। सबसे पहले आप लोगों को देखना है, ये एक ग्रीन कलर का जोन है, ये ग्रीन कलर का जोन एक सपोर्ट है, मल्टीपल सपोर्ट्स यहाँ पर लिए गए हैं। इसके अलावा अगर आप देखेंगे ये एक फॉल आया, फॉल आने के बाद ऊपर गया, नीचे आया, दोबारा ऊपर गया, तो यहाँ पर इसने अगर आप देखेंगे तो एक डबल बॉटम क्रिएट करा है। आप देख रहे हैं एक सिंपल एक डबल बॉटम क्रिएट करके ऊपर जाना स्टार्ट करा। ऊपर जाने के बाद अगर आप देखेंगे ये इसके लिए एक रेजिस्टेंस था, यहाँ पर ब्रेकआउट दिया, नीचे आया, नीचे जाने के बाद इसने एक फॉल्स ब्रेकआउट का इंडिकेशन दिया, हुआ नहीं है, इंडिकेशन दिया। अब क्या होता है, इसे दोबारा नीचे आना होता, बट आज के अगर हम लोग बात करें तो आज नीचे नहीं आया, बट एक्चुअल में ऊपर रिवर्स करा है। सो हम लोग एक चीज़ मान के चल सकते हैं, देखिए ये इस लेवल से ऊपर गया, थोड़ा सा रिट्रेसमेंट लिया, अब और ऊपर जाने की तैयारी कर रहा है। अब हम बात करें तो एक 535 रुपीस का एक छोटा सा रेजिस्टेंस है, ये देख रहे हैं आप लोगों को यहाँ पर कुछ परसेंटेज दिख रहे होंगे। सो 23.60 का एक छोटा सा हर्डल है जहां पर ये भारती एयरटेल ब्रेकआउट देने की कोशिश नहीं कर पा रहा, बट मुझे लग रहा है कल या परसों के trading सेशन पे डेफिनेटली दे सकता है। आप लोग बाय करके चल सकते हैं। भारती एयरटेल का सीएमपी है 532, 535 के ऊपर आप लोग एक बाय सेटअप बना के चल सकते हैं। जो मेरे पहले टारगेट्स हैं वो पहला टारगेट है 542 का and my third target is sorry second target is 548 rupees का। आप लोगों को मैं दोबारा दिखा देता हूं, कुछ इस तरीके से आप लोगों को भारती एयरटेल का सेटअप दिख रहा होगा। सो आप लोग आराम से अपने चार्ट सेटअप पे जाके ड्रॉ कर सकते हैं। तीनों बाय के लिए। Let's move to our next stock. हमारा नेक्स्ट स्टॉक है वीबीएल। वीबीएल यानी कि वरुण। हमारा नेक्स्ट स्टॉक है वीबीएल, वरुण बेवरेजेस। वरुण बेवरेजेस पे भी आप लोगों को बाय करने की सलाह दी जा रही है। सबसे पहले दो ट्रेंड लाइंस का मैंने यूज करा हुआ है। सबसे पहले अगर आप लोग देखेंगे येलो कलर की ट्रेंड लाइन, जहां पर मैंने सारे टॉप्स को कनेक्ट करते हुए एक ट्रेंड लाइन बनाई है एंड उसका आज के trading सेशन पे हम लोगों ने ब्रेकआउट देखने को मिला है, यानी कि एक अपर राइजिंग ट्रेंड लाइन का एक ब्रेकआउट, एक रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन का एक ब्रेकआउट आया, which is a very good sign. क्या इसी लेवल पे बाय करना है? नहीं। अब आप देखेंगे मैंने एक ब्लैक कलर की ट्रेंड लाइन भी ड्रॉ करी हुई है। ये ब्लैक कलर की ट्रेंड लाइन हमें बता रही है कि मल्टीपल रेजिस्टेंस यहाँ पर हमें देखने को मिले हैं। अगर आप देखेंगे फर्स्ट टाइम रेजिस्टेंस यहाँ पर आया, फिर एक बार इधर आया, फिर इधर आया एंड इधर आया और दोबारा इसी लेवल पे ये ट्रेड कर रहा है। इसके अलावा एक पैटर्न और डेवलप हुआ, अगर मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँ, अगर आप यहाँ देख सकते हैं, ठीक है, ये देखिए ये एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न भी यहाँ पर बना है जिसके लिए हम लोग वेट कर रहे थे एंड इसका भी ये ब्रेकआउट देने की तैयारी कर रहा है। डेफिनेटली एक अच्छा ब्रेकआउट इस लेवल पे भी हमें देखने को मिल सकता है और एक अच्छे लेवल्स ये दिखा सकता है, ठीक है। सो हमें करना क्या है, करंट प्राइस की अगर मैं वरुण बेवरेज की बात करूं तो अभी ट्रेड कर रहा है 1028 रुपीस पे। 1031 के ऊपर आप लोगों को एक बाय सेटअप जनरेट करना है। पहले टारगेट्स की अगर मैं बात करूं तो इसके पहले टारगेट्स हो सकते हैं जो कि ये प्रीवियस स्विंग हाई है, जो कि 1070 1060 के आसपास का होगा। सो 30 से 40 पॉइंट्स आप लोगों को इजीली वरुण बेवरेजेस दे सकता है। आई थिंक अगर कल एक ब्रेकआउट आता है तो कल ही आप लोगों को इतने बढ़िया पॉइंट्स मिल जाएंगे, बट अगर नहीं आता तो मंडे के लिए आप इसे B T S E, B T S T as a hold करके चल सकते हैं, ठीक है। आई होप आप लोगों को ये चार स्टॉक्स पसंद आए होंगे। Let's move to our last stock and देखते हैं उस पर क्या हो रहा है। हमारा लास्ट स्टॉक है M F S L। M F S L की अगर हम लोग बात करें तो आप लोगों को यहाँ पर क्लियरली दिख रहा है एक शार्प अप मूव आई, उसके बाद एक रेंज के अंदर कंसोलिडेट करा, रेंज के अंदर कंसोलिडेट करने के बाद इसने एक ब्रेकआउट दिया। ब्रेकआउट देखने के बाद अगर आप देखेंगे कि ब्रेकआउट के लेवल पे ही मल्टीपल बार सस्टेन कर रहा है, मल्टीपल विक्स मिली है, कम से कम एक हफ्ता ब्रेकआउट पे ही सस्टेन करा, कोई तमीज की कैंडल देखने को नहीं मिली। अब हम लोग बात करें तो थर्सडे को, सॉरी वेडनेसडे को क्या हुआ, वेडनेसडे को एक शार्प कैंडल देखने को मिली, प्रीवियस हाइस के ऊपर इसने क्लोजिंग करी है। नेक्स्ट कैंडल भी एक अपमूव आई गैप अप के साथ और ऊपर क्लोज करी है। I think it's a very good signal. यहां से पर्टिकुलर स्टॉक और ऊपर जा सकता है। इस पर्टिकुलर स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर जरूर ऐड करेगा। करंट प्राइस की बात करूं तो 595 रुपीस के आसपास, फाइव सॉरी 959 के आसपास ये ट्रेड कर रहा है।
नाइन सिक्सटी टू रुपीज़ के ऊपर आप एक बाय सेटअप जनरेट कर सकते हैं। अब बात करते हैं, ये एक स्विंग ट्रेड है। अब स्विंग ट्रेड के टारगेट्स क्या होंगे? सो स्विंग ट्रेड की अगर मैं बात करूं तो अगर मैं यहाँ पर एक इंडिकेटर्स का यूज करता हूँ, एक टूल का, सो हमें बता रहा है इसका पहला टारगेट जो है, पहला टारगेट है इसका ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट ये लेवल जो कि one zero two three two zero के आसपास है। सेकंड टारगेट ये है and our last target should be this, ठीक है। सो मैं इस पर्टिकुलर लेवल को हटा देता हूं। अब हमारे ये तीन टारगेट्स निकल के आ रहे हैं। हमें क्या करना है, हम लोगों को 962, 963 के ऊपर 15 मिनट की कैंडल क्लोज होती है, हम लोग बाय कर लेंगे। हमारे जो तीन टारगेट्स होंगे, फॉर एग्जांपल अगर आप लोगों ने 100 क्वांटिटीज बाय करी हुई है, आपको क्या करना है, फर्स्ट टारगेट पे आप लोगों को 30 क्वांटिटीज एग्जिट करनी है, सेकंड टारगेट पे आपको 30 एग्जिट करनी है एंड लास्ट टारगेट पे आप लोग 40 क्वांटिटीज अपने एग्जिट कर सकते हैं। अब यहाँ पर आप लोग अपना स्टॉप लॉस को भी ट्रेल करके चल सकते हैं। फॉर एग्जांपल आपका पहला टारगेट अचीव हुआ तो आपका जो भी स्टॉप लॉस होगा वो अपने बाय प्राइस पे लेकर आ सकते हैं। फिर जब सेकंड टारगेट अचीव होता है तो आप अपना स्टॉप लॉस फर्स्ट टारगेट पे लेकर आ सकते हैं एंड थर्ड टारगेट पे आप अपनी पूरी क्वांटिटीज को एग्जिट कर सकते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं सर स्टॉप लॉस क्या रखें। तो स्टॉप लॉस के लिए अगर मैं आप लोगों को बताऊं तो देखिए मैंने ये एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी हुई है, ये ट्रेंड लाइन मेरे लिए एक स्टॉप लॉस का काम कर सकती है। यहाँ पर अगर मैं आप लोगों को बताऊं, आप लोगों को 962, 963 के ऊपर बाय करना है, 920 रुपीस का एक स्टॉप लॉस रखिए एंड इस पर्टिकुलर स्टॉक को होल्ड करके चल सकते हैं। रिजल्ट आप लोगों को अच्छे मिल सकते हैं। परसेंटेज की भी बात कर लेते हैं। सो परसेंटेज के हिसाब से आप लोगों को जो रिटर्न मिल सकता है ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 15% से ऊपर का मिल सकता है। एंड स्टॉप लॉस की बात करें तो ऑलमोस्ट स्टॉप लॉस आप लोग इनिशिएट कर सकते हो 40 रुपीज़ का, 160 रुपीज़ का, यानी कि वन इस टू फोर का आप लोगों को रिस्क टू रिवॉर्ड इसके अंदर देखने को मिल सकता है। स्टॉक अगर 15 मिनट की क्लोजिंग देता है आप लोगों को तभी स्टॉक के अंदर बाय करके चलना है। बढ़िया रिजल्ट्स ये पर्टिकुलर स्टॉक आप लोगों को प्रोवाइड करवा सकता है। अब बात करते हैं निफ्टी बैंक निफ्टी की। तो जो कल हुआ वो आज हुआ, वो सारी चीजें आप लोगों को बताते हैं अब किस तरीके से ट्रेड लेकर काम करना है। सो चलते हैं अपने निफ्टी बैंक निफ्टी के ट्रेड सेटअप्स की तरफ। सो हम लोग निफ्टी के चार्ट सेटअप पे आ चुके हैं। अब यहाँ पर मैं आप लोगों को बताता हूँ कि आज की मार्केट कैसा परफॉर्म करी है। सबसे पहले मैंने आप लोगों को अपने इंस्टा सॉरी फर्स्ट इन्वेस्टमेंट के Telegram चैनल पे बताया था कि निफ्टी और इंडिया विक्स ने एग्जैक्ट वैसा करा जो कल के ट्रेडिंग सेशन पे हुआ था। खुलते ही इंडिया विक्स 10% नीचे चली गई। मार्केट ने एक 15 मिनट पे एक इंडिसाइसिव कैंडल बनाई है और उसके बाद वो कंटिन्यूसली नीचे जा रहा है। सो यानी कि ट्रेंड कैसा हो सकता है जो कि पहले था। अब आपको देखना है कि पहले कैसा ट्रेंड था। इसे कहते हैं बैक टेस्टिंग करना। अब आप देखिएगा यहां पर मैं आप लोगों को सबसे पहले कल की मूवमेंट दिखाता हूं। ये देखिए, ये वाली एक कैंडल बनी, ये वाली एक कैंडल बनने के बाद हम लोगों ने देखा एक इंडिसाइसिव कैंडल बनी है, उसके बाद नीचे गया, नीचे जाने के बाद वो ऊपर गया, रिकवर करा, थोड़ा सा पुल बैक लिया, पुल बैक जाने के बाद ये दोबारा नीचे आया, दोबारा नीचे जाने के बाद यहाँ पर इसने एक पैटर्न बनाया लोअर लो लोअर हाई का, यानी कि अभी एक सिग्नल था कि यहाँ पर हम लोग एक शॉर्ट पोजीशन बना के चल सकते हैं। इसके अलावा हम लोगों ने देखा फिर एंड मौके पे एक अच्छी खासी बाइंग आ गई, ठीक है। और मैंने आप लोगों को बताया था इंडिया विक्स नीचे गिरा, उसके बाद पॉजिटिव आया, फिर पूरा नीचे जाके क्लोज करा। सो यानी कि मार्केट वॉलेटाइल थी। आज के ट्रेडिंग सेशन पे क्या हुआ, ठीक है, इस पे देखिएगा, ये इंडिसाइसिव कैंडल बनाई, नीचे गया, ऊपर इसने पुल बैक लिया, दोबारा नीचे गया, आप देख रहे हैं दोबारा नीचे गया, दोबारा नीचे जाने के बाद आप देखेंगे एक मार्केट ने पूरी रिकवरी करी। ये जो पूरा ये वाला पैटर्न था, ये मैं बता रहा था कि यहाँ पर अब लोअर लो लोअर हाई बन रहे हैं, एक सेलिंग प्रेशर आ सकता है। यहाँ पर भी ये बता रहा था अपर हाई एक लोअर लो बन रहा है, एक सेलिंग प्रेशर आ सकता है। जैसा कल के trading सेशन पे हुआ था एग्जैक्ट हम लोगों ने आज के trading सेशन के अंदर देखा। सो, यानी कि मार्केट एक ऐसे वॉलेटिलिटी जोन के अंदर, एक ऐसे रेंज के अंदर है। आप लोगों को यहाँ पर एक रेंज लग नहीं रही होगी कि यार ये क्या रेंज है, हमें तो समझ में नहीं आ रहा, बट यहाँ पर जो पहला ट्रेंड था वही कंटिन्यू हो रहा है। आप पॉइंट समझ रहे हैं। मार्केट पे अगर आप लोग चेक करेंगे, मैं आप लोगों को इंडिया विक्स दिखाना चाहूंगा, ठीक है। आप लोग इंडिया विक्स को चेक करना कि वो किस तरीके से आज के trading सेशन पे हम लोगों को बता रहा था कि कैसे ट्रेड हो सकता है। आप देखिए इंडिया विक्स का मैंने 15 मिनट का टाइम फ्रेम ओपन करा हुआ है, ठीक है। 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे आप देखिएगा ये 15 मिनट की कैंडल है, 15 मिनट की ये कैंडल है। और अगर आपको मैं दिखाता हूं कि कितने परसेंट का फॉल करा इसने, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 17% गिरी है इंडिया विक्स 15 मिनट के अंदर स्टार्टिंग पे। उसके बाद रिकवर करी और उसके बाद एक रेंज बाउंड और आखिरी में अप मूव दिखाना स्टार्ट करी, ठीक है। आप ये देख रहे हैं, इसके अलावा दोबारा आ जाते हैं, ये देख रहे हैं इस वाली कैंडल, ये वाली जो कैंडल है ये सेकेंड जून की है। इस पे देख लेते हैं शुरुआत के 15 मिनट पे ये भी 12% गिरी है। उसके बाद एक रेंज बाउंड, रेंज बाउंड आने के बाद मार्केट हमारा वही लोअर साइडवेज रही। उसके बाद आखिरी में अप मूव आई, तो आखिरी में अप मूव में आप ये वाली कैंडल देख सकते हैं, ठीक है। सो यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं किस तरीके से रेंज बाउंड हो रही है, ज्यादा वॉलेटिलिटी देखने को मिल रही है मार्केट के अंदर। अब अगर मैं इंडिया विक्स आप लोगों को दिखाता हूं तो इंडिया विक्स अभी देखिए बिल्कुल नीचे ट्रेड कर रहा है, बहुत ज़्यादा नीचे ट्रेड कर रहा है, यानी कि ये एक इंडिकेशन होता है वॉलेटिलिटी अभी यहाँ पर स्टेबल नहीं है, ठीक है। यस, वॉलेटिलिटी मान के चलते हैं कि वॉलेटिलिटी 23 के ऊपर बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, बट एक रेंज है। रेंज में आप लोगों को बताऊं तो 18 टू 25 अगर इसके अंदर मार्केट होती है तो एक सिंपल है, मतलब मार्केट रेंज बाउंड है, अगर ऊपर जा रही है तो कॉल्स में पैसा है, नीचे जा रही है तो पुट्स पे पैसा है, ठीक है। बट अगर 18 के नीचे जाना स्टार्ट करते हैं तो वॉलेटिलिटी बढ़ जाती है, 25 के ऊपर जाना स्टार्ट करते हैं तो और हैवी वॉलेटिलिटी बढ़ जाती है। यहाँ पे आप किस तरीके से ट्रेड करना है, अगर ये चौदह रुपए के नीचे जाना स्टार्ट करती है तो मार्केट एक अलग डायरेक्शन पे जा सकती है। सो यहाँ पर आप लोगों को इट्स अ बिट कॉशियस, बहुत आराम से ट्रेड करना है। बिल्कुल पास वाली एक्सपायरी पे तो ट्रेड ही मत करिए, थोड़ी नेक्स्ट वीक वाली एक्सपायरी पे ट्रेड करके थोड़े पैसे आप अर्न कर सकते हैं। अब बात करते हैं निफ्टी पे, तो निफ्टी पे किस तरीके से ट्रेड लेकर चलना है, कैसे काम करना है, वो आप लोगों को मैं दिखा देता हूँ, ठीक है। या निफ्टी पे सबसे पहले अगर आप लोग देखेंगे कि इसने इस लेवल से एक ब्रेकआउट दिया, नीचे आया, रीटेस्ट करा, रीटेस्ट करने के बाद अब ये दोबारा ऊपर जा रहा है। कंटिन्यूसली निफ्टी डेली बेसिस पे higher highs and higher lows continuation pattern को फॉर्म कर रहा है। अब जो निफ्टी के लिए सपोर्ट है वो पंद्रह हज़ार छः सौ रुपये का लेवल है। पंद्रह हज़ार छः सौ के अगर नीचे जाना स्टार्ट करता है तो fifteen thousand five seventy, five forty तक के लेवल्स भी देखने को मिल सकते हैं। बट मेरे हिसाब से मार्केट कंटिन्यूसली ऊपर जाएगी और जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था कि सोलह हज़ार के लेवल्स आ सकते हैं, वो डेफिनेटली आ जाएंगे।
बट मार्केट एक range bound down trend to up trend ऐसे ही काम करेगी, ठीक है। तो आप लोगों को बहुत कॉशियसली ट्रेड करते हुए चलना है। बट अगर आप लोग सेफ साइड में रहना चाहते हैं तो मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा कि बैंक निफ्टी आप लोगों के लिए बेटर है। सो बैंक निफ्टी की एक बार एनालिसिस कर लेते हैं, बिकॉज बैंक निफ्टी में आई थिंक कि पैसा बन सकता है अकॉर्डिंग टू निफ्टी, ठीक है। तो बैंक निफ्टी को चेक करते हैं। देखिए bank Nifty continuously higher highs and higher lows को फॉर्म कर रहा है, ठीक है। अभी अगर बात करें तो बैंक निफ्टी एक छोटे से हर्डल पे है जो कि ये लेवल पे है, जो कि इसका एक प्रीवियस हाई है। अगर ये लेवल एक ब्रेकआउट देता है तो एक अच्छी मोमेंटम देखने को मिल सकती है। लेवल की बात करूं तो पंद्रह हज़ार, सॉरी, thirty five thousand seven twenty के ऊपर अगर निकलना स्टार्ट करता है, एक अच्छी बाइंग इसके अंदर भी देखने को मिल सकती है और आप लोगों को 100 से 150 पॉइंट्स आराम से बैंक निफ्टी प्रोवाइड करवा सकता है। अगर मैं एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर देता हूँ, फ्रॉम बॉटम से एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करता हूँ, अगर ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन होता है तो आप लोग एक छोटा सा ट्रेड ले सकते हैं, पचास सौ रुपये के आपको टारगेट्स मिल सकते हैं, बिकॉज यहाँ पर एक छोटा सा बेस है जो कि उसको होल्ड कर सकता है। ये ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट आया, यहाँ पर होल्ड करके ये दोबारा ऊपर जा सकता है। तो सेलिंग साइड पे ज़्यादा पैसा नहीं मिलने का। अगर ब्रेक, अगर गैप डाउन आता है कल के trading सेशन पे, अगर गैप डाउन खुलता है तो येस आप लोग एक सेल साइड पे एक ट्रेड लेकर चल सकते हैं। बट अगर गैप अप, छोटा सा गैप अप खुलता है या इसी लेवल्स पे खुलता है तो बाय के मौके सेलेक्ट करने हैं thirty five thousand seven twenty के ऊपर आप लोगों को, ठीक है गाइस। सो आई होप मैंने आप लोगों को अच्छी नॉलेज प्रोवाइड करवाई होगी। कल अगर मार्केट पे एक अच्छी मोमेंटम आती है, 1500 लाइक्स आते हैं, तो मैं आप लोगों के साथ लाइव सेशन पे जुड़ूंगा, प्लस आप लोगों को Telegram चैनल पे अपडेट करते रहूंगा। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई है सो प्लीज़ लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए अगर आप लोग नए लोग हैं। अगर आप लोगों को डाउट है कि हमारी कॉल्स कैसी जाती है तो हमारे प्रीवियस वीडियोज़ को आप जाके चेक कर सकते हैं, आप लोगों को मिल जाएगा एंड आप उसी के बाद हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much guys for listening to me. Thank you, bye bye.